नमस्कार फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं धनु लगन के लिए जुलाई 2019 का महीना कैसा रहेगा। फ्रेंड, आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आपको हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगा। साथ ही आपको ये जो मंथली प्रेडिक्शन के वीडियो हैं वो यहाँ पर सबसे पहले मिल सकेंगे। तो इतना बस सपोर्ट कर दीजिए, बाकी आप वीडियो शुरू से लेके एंड तक देख सकते हैं। और इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो यहाँ पर एक प्लेसमेंट है, ग्रहों का जो प्लेसमेंट है हाउस के अकॉर्डिंग और फिर जो उनका एस्पेक्ट है उसके अकॉर्डिंग भी। तो सबसे पहले हम यहाँ बात कर लेते हैं जो राशि परिवर्तन हो रहा है जुलाई 2019 के दौरान, उसकी बात कर लेते हैं। सूर्य 15 जून से 17 जुलाई तक मिथुन में रहेंगे, उसके बाद ये 17 जुलाई के बाद से कर्क में चले जाएंगे। उसके बाद हम बात करें यहाँ पर मंगल की, तो मंगल 22 जून से 9 अगस्त तक कर्क में रहने वाले हैं। बुध 21 जून से 23 जुलाई तक कर्क में रहने वाले हैं। शुक्र 29 जून से 23 जुलाई तक ये मिथुन में रहने वाले हैं। गुरु वृश्चिक में रहेंगे, शनि रहेंगे धनु में और राहु मिथुन में रहेंगे, केतु रहेंगे धनु में। तो राहु और केतु हैं ये दोनों ही अपनी उच्च राशियों में विराजित हैं इस समय और इन्होंने अभी मार्च महीने में 7 मार्च के लगभग अपना राशि परिवर्तन किया था और ये 18 माह तक अपनी इन उच्च राशियों में रहेंगे, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट इनके भी मिलेंगे। अब हम यहाँ चर्चा कर लेते हैं जो प्रत्येक हाउस की जो प्लेसमेंट बन रही है उसके अकॉर्डिंग। सबसे पहले देखिए, अगर आपकी होरोस्कोप में यहाँ पर 9 नंबर लिखा हुआ है फर्स्ट हाउस में, ये जो फर्स्ट हाउस है इसको पहला जो खाना है इसको फर्स्ट हाउस माना जाता है। और यहाँ पर अगर आपको 9 लिखा हो तो आप ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि आपका जुलाई 2019 कैसा रहने वाला है। तो यहाँ पर हम बात करें तो आपका फर्स्ट लॉर्ड, आपका फर्स्ट लॉर्ड बनता है गुरु, और गुरु जब भी आपके बारहवां हो जाता है यानी बारहवें भाव में चला जाता है तो ये किसी भी जो आपके फैमिली में बड़े बुजुर्ग हैं उनकी हेल्थ के लिए कुछ हॉस्पिटल का खर्चा दिखाता है। आपका खुद का, आपका खुद का खर्चा वो दिखाता है, आप बहुत ज़्यादा खर्चीले हो जाएंगे इस टाइम, आपका पैसा बचने ही नहीं देगा ये। इसके अलावा आपको कुछ भूमि का लाभ करा सकता है, भूमि या भवन का लाभ आपको यहाँ से मिल सकता है। इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है गुरु कुछ अगर आप विदेश में रहना चाहते हैं तो विदेश में रहने के लिए प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा है। बारहवें गुरु में आपका जो है परमानेंट सेटलमेंट भी वहाँ पर हो सकता है अगर आपका कोई ऐसा कुछ काम बना हुआ है विदेश से तो। इसके अलावा यहाँ पर थोड़ा सा आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस में भी ये कमी देता है जब गुरु बारहवां हो जाता है तो। इसके अलावा आपको सिक्स्थ हाउस पे भी गुरु का एस्पेक्ट है जो आपको काफ़ी प्रोटेक्ट करेगा, जो सिक्स्थ हाउस की चीज़ें हैं आपके दुश्मनों से या फिर आपको जो भी है कुछ डिजीजेज से, और आपकी जो जॉब है वो भी इस समय गुरु बरकरार रहेगा, बरकरार ये रखेगा। और जब गुरु आपके इलेवेंथ में था पहले तो उस टाइम आपको कुछ बड़ा फ़ायदा ज़रूर हुआ होगा, आप देख लीजिए जॉब के मामले में, या फिर कुछ धन का लाभ ज़रूर आपको मिला होगा और वो लाभ अभी तक बरकरार रहेगा आपका जब तक गुरु आपके लगन में नहीं आते हैं। और लगन के बाद इनका जो प्रेडिक्शन है वो बाद में हम करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह की कुछ कॉम्बिनेशन बन रही है, कुछ प्लेसमेंट बन रही है। अब आपके यहाँ पर देखिए आपके फोर्थ लॉर्ड आपके बारहवें भाव में चले गए, तो कुछ ना कुछ आपको हैप्पीनेस, जो फैमिली की हैप्पीनेस है, या आपको कुछ मदर, आपकी जो मदर हैं उनसे जो है हेल्थ इश्यू हो सकते हैं कुछ ना कुछ, और आपको कुछ हैप्पीनेस में कमी फील हो सकती है। आपका पैसा जो है वो काफ़ी पैसा लग जाएगा, आपका धर्म धार्मिक कार्य जो है उनमें भी काफ़ी पैसा आपका लग जाएगा, आपके पास पैसा इतना बचेगा नहीं। अगर आप एक रुपया कमाते हैं तो यहाँ पर आपको खर्चा दो रुपया होगा। इस तरह की कंडीशन कुछ बनती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि जल्दी ही बाद में गुरु जब ये आपके फर्स्ट हाउस में आएंगे तब कुछ स्थिति है वो अच्छी बनती हुई दिखाई देगी। अब यहाँ पर बात करते हैं आपके सेकंड लॉर्ड की। सेकंड और थर्ड लॉर्ड आपके बनते हैं शनि, और ये लगन में आए हुए हैं। तो यहाँ पर शनि का जो एस्पेक्ट है वो आपके थर्ड हाउस पे है और आपके टेंथ हाउस पे, आपके सप्तम हाउस पे। ये तीन हाउसेज हैं जिन पे शनि के एस्पेक्ट है, ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और आपको कम्युनिकेशन स्किल से भी कुछ दिक्कतें यहाँ पर हो सकती हैं। हालांकि राहु का एस्पेक्ट आपके थर्ड हाउस पे होने से काफ़ी अच्छा फ़ायदा रहेगा, बट आपको जो एक आपका प्रोफेशनल लाइफ है उसमें वैसे रिजल्ट नहीं मिलेंगे जैसे रिजल्ट आप फ़िलहाल चाहते हैं। आपका कॉन्फिडेंस गिरा हुआ रहेगा और आपको थोड़ा स्लो रहेंगे, आप काफ़ी आलसी रहेंगे इस दौरान और एक कॉन्फिडेंट जो है आप रहेंगे नहीं बिल्कुल भी। केतु यहाँ पर आपको अपने आप से असंतुष्टि देता है, आपको अपने फिजिकल से या आपको अपने जो एक सेल्फ स्टेमिना होता है, जो एक सेल्फ कॉन्फिडेंस और स्टेमिना होता है, उससे आपको असंतुष्टि यहाँ पर देता है। अपने आप से आप असंतुष्ट रहेंगे बहुत ज़्यादा। इसके अलावा शनि का एस्पेक्ट यहाँ पर आपके सप्तम पे पड़ रहा है जो कि अच्छा नहीं है। ये आपके लाइफ पार्टनर की हेल्थ के लिए बहुत ही यहाँ पर नुकसानदायक हो सकता है। इसके अलावा जो शनि का एस्पेक्ट है वो आपके टेंथ पे है, तो टेंथ पे आपको जो है ये एस्पेक्ट होने की वजह से आपकी पदोन्नति नहीं होगी यहाँ पर, और कुछ चांसेस अगर बन भी रहे हैं तो आपकी पदोन्नति जो है एंड में जाकर किसी ना किसी वजह से रुक जाएगी। कुछ बॉस की कुछ जो है वो आपको कुछ सलाह सलाह मिल सकती है या कुछ आपको कहीं आपको दिक्कत आती है काम में तो आपको कुछ सलाह के अलावा आपको कुछ डांट सक, डांट पड़ सकती है। यहाँ पे आपकी प्रोफेशनल लाइफ है वो थोड़ी अच्छी नहीं रहने वाली इस दौरान। जब तक शनि आपके फर्स्ट हाउस में रहेंगे, आपके लगन में रहेंगे, तब तक आपकी प्रोफेशनल लाइफ है उससे अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। जितनी मेहनत आप करेंगे उतने रिजल्ट अच्छे नहीं मिलने वाले। अब हम बात करते हैं, पहले केतु की बात कर लेते हैं। केतु यहाँ पर हैं तो आपको थोड़ा धार्मिक बना देंगे और ये धार्मिक भी ऐसे बनाते हैं जैसे आप बिल्कुल धार्मिक ऊंचाइयों को छू लेंगे इस दौरान। तो इस तरह का धार्मिक ये बनाते हैं क्योंकि अपनी उच्च राशि में है और फिर लगन में आ गए तो काफ़ी ये आपको जो है आपकी जो थिंकिंग है उसको थोड़ा सा धार्मिकता की ओर ले जाएंगे और काफ़ी ऊंचाइयां अगर आपको पार करनी है, ऊंचाइयां अगर आपको छूनी है, जो एक धार्मिक चीज़ें होती हैं उनमें, तो यहाँ पर केतु की प्लेसमेंट बहुत ही अच्छी है। उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे आपके फिफ्थ लॉर्ड की। फिफ्थ लॉर्ड आपके बनते हैं मंगल, और मंगल आपके जा रहे हैं जुलाई के दौरान आपके अष्टम में। तो ये कहीं ना कहीं आपको कुछ एक्सीडेंट वगैरह का कुछ बन सकता है या फिर जो आपको एट्थ हाउस की चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड कुछ ना कुछ दिक्कतें फील हो सकती हैं। और फिफ्थ लॉर्ड जब भी अष्टम में जाता है तो कुछ एजुकेशन की वजह से भी आपको कुछ अप और डाउन्स मिल सकते हैं। कहीं आपका कुछ रिजल्ट हो तो रिजल्ट आपके फेवर में नहीं रहे, या फिर अचानक कुछ अच्छा मिले आपको, कुछ पॉजिटिव मिले, ऐसा भी हो सकता है। बट यहाँ पर डाउन्स की संभावना ज़्यादा है, यानी कि आपको जो नेगेटिव रिजल्ट मिलने वाले हैं उनकी संभावना बहुत ज़्यादा यहाँ पर बनी हुई है। और इसके अलावा हम बात करें तो आपके ट्वेल्थ लॉर्ड, ट्वेल्थ लॉर्ड आपके अष्टम में, ये बहुत अच्छा एक विपरीत राजयोग जैसी स्थिति यहाँ बनती हुई दिख रही है। तो उतने बेकार रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाले दोनों ही हाउसेज से, विशेषकर आपके अष्टम के। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा हालांकि, बट आपको कुछ एक्सीडेंट थोड़ा बहुत कुछ चांसेस बन सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा आपका आगे बात करें तो आपका सिक्स्थ लॉर्ड, आपका सिक्स्थ लॉर्ड आपके सेवन्थ में चला गया है। तो ये शुक्र है, शुक्र बिल्कुल सेवन्थ का कारक ही शुक्र है और आपके जो मैरिज लाइफ का पार्टनर है उसका कारक भी ये जो है मेल की होरोस्कोप में देखा जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा है, बट आपको कहीं ना कहीं दूसरे की ओर आकर्षित होने में भी ये मदद करता है, दूसरे किसी और पार्टनर की तरफ। तो इस तरह का आप ना करें तो अच्छा है। राहु यहाँ है तो राहु का मतलब है यहाँ पर थोड़ा चीटिंग हो सकती है आपके साथ, कहीं ना कहीं आपके साथ कोई चीटिंग कर सकता है, उससे भी आप सावधान रहें। सूर्य ऑलरेडी यहाँ पर है तो आप अपने जो लाइफ पार्टनर और आपके जो बिजनेस पार्टनर हैं उनमें आप थोड़ा सा ईगो देखेंगे।
थोड़ा सा ईगो आप ज़रूर देखेंगे और आप अपने खुद में भी थोड़ा सा ईगो देखेंगे, उस वजह से काफ़ी दिक्कत आएगी। शनि का एस्पेक्ट ऑलरेडी आपके सप्तम हाउस पे उस वजह से भी परेशानी है और केतु का एस्पेक्ट भी है। तो इस तरह से स्थितियाँ हैं, जो सप्तम हाउस की जो स्थितियाँ हैं वो बीस परसेंट यानी ट्वेंटी परसेंट ही पॉजिटिव आपके लिए कही जा सकती हैं। बाकी यहाँ पर काफ़ी दिक्कतें और राहु का तो आपको पता ही है कि राहु अगर सप्तम में आ जाते हैं तो ये आपको डिवोर्स तक करा देते हैं, बट वैसे चांसेस नहीं बनने वाले। आप अगर पॉजिटिव लेके चलेंगे चीज़ों को तो उसके लिए तो और भी जो है योग देखने पड़ते हैं, बट आपको ये काफ़ी पॉजिटिव देंगे। यहाँ से आप ये सोच कर चलेंगे तो आपका जो रिश्ता है, आपका जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रहने वाला है। इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पर आपके इलेवेंथ के लॉर्ड भी शुक्र बनते हैं और ये सेवन्थ में आ जाते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है। आप अपने बिजनेस से काफ़ी पैसा कमा सकते हैं और आपको अपनी वाइफ की तरफ से कुछ ना कुछ इस तरह का मिल सकता है। आपको अपने फ्रेंड सर्कल से काफ़ी लाभ मिलेगा और आपको कुछ उपहार वगैरह मिल सकते हैं। ये एक बेनिफिट देने वाली प्लेसमेंट बन रही है और बिज़नेस के लिए काफ़ी अच्छी प्लेसमेंट है क्योंकि ये बिज़नेस का हाउस भी है और राहु यहाँ पर है। तो राहु जब तक यहाँ पर है आप अकॉर्डिंग टू कस्टमर, हमेशा व्यक्ति अकॉर्डिंग टू कस्टमर काम करता है तो उसकी वस्तु ज़्यादा बिकती है और उसकी डिमांड भी ज़्यादा रहती है। तो उस वजह से ये एक इस तरह का प्लेसमेंट बन रहा है, काफ़ी अच्छा बेनिफिशियल है ये आपके लिए। इसके अलावा हम बात करें तो आपका आपका जो सेवन्थ लॉर्ड है वो आपका अष्टम में चला गया, उस वजह से आपको कुछ ना कुछ हो सकता है कि आपकी जो सेक्सुअल हैबिट हैं वो ख़राब हो जाएं या फिर आप कहीं दूसरे कहीं और किसी के साथ कुछ रिलेशन में हो सकते हैं। आप अपने खुद के पार्टनर के साथ चीटिंग कर सकते हैं और पैसे के लिए ये काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट है क्योंकि बुध की जो दृष्टि है वो आपके सेकंड हाउस पे पड़ रही है। बट आपको यहाँ पर जो एक तो आप अकल्ट साइंस की तरफ जाएंगे, आप वैसे भी धार्मिक हैं बहुत ज़्यादा, और अगर कुछ और प्लेसमेंट अच्छे हैं तो आपको एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री और इनमें काफ़ी रुचि होगी, वास्तुशास्त्र जैसी चीज़ों में। और हो सकता है कि आपको जो है यहाँ पर बुध के यहाँ होने से कुछ अकल्ट में ज़्यादा ही आपको इंटरेस्ट बढ़ जाए। इसके अलावा और किसी के साथ आपका रिलेशन है तो वो रिलेशन है वो सबके सामने आने की संभावना बन सकती है। इस तरह का रिलेशन ना रखें तो अच्छा है। इसके अलावा हम बात करें तो आपका नाइन्थ लॉर्ड सूर्य बनता है और सूर्य जब भी यहाँ पर आपके सेवन्थ में आता है, तो सेवन्थ में आने से आप अपनी जो पार्टनर है उसके साथ कहीं जा सकते हैं किसी धार्मिक यात्रा पर, और एक ईगो बढ़ा देगा वो वो जो मैंने पहले भी बताया इसी वीडियो में कि एक लाइफ पार्टनर का थोड़ा सा ईगो बढ़ा हुआ देखेंगे आप, और आप खुद का भी ईगो बढ़ा हुआ देखेंगे, तो दोनों में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। राहु और सूर्य एक साथ आए हैं तो काफ़ी दिक्कत यहाँ पर आपको यहाँ पर झेलनी पड़ सकती हैं। बट हो सकता है कि जहाँ तक हो आप एक दूसरे की बात को माने तो काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपका लक, आपका जो लक है वो आपके लाइफ पार्टनर से इस टाइम जुड़ा हुआ है, यानी कि आपके बिजनेस पार्टनर से और आपके लाइफ पार्टनर से, तो इसका नाइन्थ हाउस का संबंध आया। और आप हो सकता है कि आप अपने जो ऑफिस में जो आपके नीचे काम करते हैं उनके साथ भी कहीं टूर पे जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ ही जाएं, हो सकता है ऐसा। इसके अलावा राहु यहाँ पर सप्तम में, तो हो सकता है आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ फॉरेन जाएं या आपका लाइफ पार्टनर कहीं ना कहीं फॉरेन जाए, क्योंकि थर्ड हाउस पर भी इसकी एस्पेक्ट है राहु की। अब यहाँ पर आपके हम बात करें तो आपका टेंथ लॉर्ड आपके अष्टम में है, तो ये एक यहाँ पर पॉजिटिव जो है कुछ देगा आपको, आपके अपने प्रोफेशन से कुछ आपको लाभ हो सकता है। आप कहीं रिसर्च के फील्ड में हैं तो आपको बहुत लाभ यहाँ से हो सकता है। बाकी ये अप और डाउन्स का है तो थोड़ा सा आपको डाउन भी हो सकता है। आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में कुछ ना कुछ दिक्कतें आपको पेश आ सकती हैं। शनि के एस्पेक्ट की वजह से भी यहाँ पर काफ़ी दिक्कतें शो हो रही हैं। तो इस तरह से अगर आप इनको देख कर चलेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट रहेगा। और राहु जब तक आपकी सेवन्थ हाउस में है तब तक ये जो आपके एक मैरिज लाइफ में एक प्रॉब्लम आई हुई है उसको आप दूर करने की कोशिश कीजिए। अगले जो यहाँ पर आप देख लीजिए कि लगभग बचे हैं तेरह चौदह माह तक यहाँ पर राहु इस हाउस में और रहेंगे, तब तक आपको ये जो है दिक्कतें पेश आ सकती हैं। और कुछ लोग जिनका कोई रिलेशन नहीं है उनका कुछ रिलेशन बन सकता है, जिनकी शादी नहीं उनकी शादी भी हो सकती है। बट अभी शादी के लिए टाइम अच्छा नहीं है, क्योंकि आपका जो लगन लोड है, लगन लोड की पोजीशन अभी अच्छी नहीं है, आपका बारहवें भाव में है। तो जब तक आपका लगन लोड सिक्स्थ, एट और बारहवें भाव में हो तब तक आप शादी के लिए ना जाएं तो अच्छा है। तो आज के वीडियो में इतना ही। होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने अपनी जो पूरी प्रेडिक्शन है जुलाई की उनको अच्छे से जान लिया होगा और आप इनके अकॉर्डिंग अपने आप को जो है ढाल लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, काफ़ी पॉजिटिव रहेगा। यहाँ पर जो नेगेटिव प्लेसमेंट है और नेगेटिव जो रिजल्ट है उनको ज़्यादातर आपको पॉजिटिवली बताने की कोशिश की गई है। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।